क्या गर्बावस्ता के दोरान कच्चे खजूर का सेवन किया जा सकता है तो जी हाँ ये बिल्कुल किया जा सकता है सुके खजूर या फिर छुआरे का इस्तमाल हम आम भोजन में करते हैं लेकिन गर्मियों और बरसाद के मोसम में कच्चे खजूर की सीजन होती है जो खाने में काफी मिठी और देखने में भहुती सुन्दर लगते हैं और छुमारों की तुलना में केलोरी की मात्रा भी कच्चे खजूर में कम होती हैं आईए जानते हैं कच्चे खजूर खाने के फाइदे फाइदा नमबर एक, गरबावस्ता के दोरान महिलाओं में खून की कमी पाइजाना आम बात है ऐसे में महिलाओं को आइरन की टेबलेश दी जाती हैं जिसके कारण कई महिलाओं में उल्टी, मितली, कबज जैसी प्रेसानिया हो जाती हैं ऐसे में यदि उन महिलाओं को खजूर को गरब वस्ता में खाना सुरुक्षित माना जाता है। इसमें मौझूद फुक्त्रोज शरीर को इम्म्यूनिटी पावर बढ़ाने का काम करता है। यानि हमारी रोग परती रोग चमता को बढ़ाता है। ये परसव पीड़ा को भी कम करता है। इस वज़े से ज़्यादा तर महिलाएं प्रेगनेसी के बाद के महिनों में खाना पसंद करती है। फाइदा नमबर तीन खजूर खाने से मा और होने वाले बच्चे की हडियां, आँखों की मास पेसियां तथा दान्तों को भी मजबूत बनाता है। इसमें मोजूद फोलिक एसिड से बच्चे का विकास काफी अच्छा होता है। फाइदा नमबर चार, कच्चे खजूर गर्बावस्ता के दोरान खाने से सिसों में होने वाले मस्तिक और रीड की हडियों को मजबूत बनाता है। फाइदा नमबर पाँच, गर्बावस्ता के दोरान तीसरे वचोथे महिने में गर्बती महिलाओं को केलिश्यम की अधिक मात्रा की जरूरत होती है। केलिश्यम सिसु की हडियों के विकास के लिए काफी फाइदेमंद है। एसे में महिलाओं को खाने में कच्चे खजूर दिये जाएं तो केलिश्यम की पूर्ती की जा सकती है। फाइदा नमबर 6, कच्चे खजूर में मेगनेश्यम पाए जाता हैं जो बच्चे की हडियां और दातों का निर्मान करता है। फाइदा नमबर 7, खजूर में फाइबर की मात्रा काफी पाए जाती हैं। गर्भावस्ता के दोरान ज्यादा तर महिलाओं को कबज की सिकायत रहती हैं। तो इसमें कच्चे खजूर खाने से पेड की सारी प्रेसानिया दूर हो जाती हैं तथा कबज भी दूर हो जाती हैं। इसे खाने से काफी देर तक भूख नहीं लगती जो हमारे अनावशिक रूप से खाना खाने से रोका जा सकता है। और गर्ववती मैलाई कच्चे खजूर का सेवन करके अपने वजन को नियंत्रित रख सकती है